Chapter 13 surface areas and volumes start करेंगे आज Exercise 13.4। 13.4 जो है वो स्पेयर बेस्ड है। स्पेयर का आप एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि एक बॉल जो है वो स्पेयर होती है, और जैसे ऑरेंज है वो कैसा फिगर है, एक स्पेयर है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला है find the surface area of the sphere of radius 10.5, इसके 3 पार्ट्स गिवन है। तो स्पेयर का सरफेस एरिया क्या होता है? सरफेस एरिया का मतलब टोटल सरफेस एरिया से ही है। तो टी एस ए ऑफ स्पेयर होता है 4 पाई आर स्क्वायर। तो हमें रेडियस गिवन है, सरफेस एरिया निकालना है। तो surface area of sphere is 4 pi R square, इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं 4 पाई 22 बाई 7 आर स्क्वायर। तो आर हमें गिवन है 10.5, तो 10.5 का स्क्वायर यानी इसको 2 टाइम्स लिख देंगे, 10.5 मल्टीप्लाई 10.5, ठीक है। 10.5 7 से डिविजिबल है, 7 वन जा, ये आ गया 1.5। अब इन चारों का प्रोडक्ट करेंगे, 4 मल्टीप्लाई 22 88, और 15 की टेन पॉइंट, अ, 15 की 105 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 1575, एक और दो, पीछे से 2 डिजिट बाद हमने डेसिमल लगा दिया, ठीक है। अब इन दोनों का प्रोडक्ट किया तो ये आ गया 1386 सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर, ठीक है। सेकंड पार्ट करते हैं, सरफेस एरिया ऑफ स्पेयर, आप फॉर्मूला जरूर लिखेंगे जब भी क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। 4 पाई आर स्क्वायर, 4 पाई 22 बाई 7, अब आर हमें गिवन है 5.6, तो 5.6 मल्टीप्लाई 5.6, 7 से इसको कट कर देते हैं, 7 एट जा 56, एक डिजिट बाद डेसिमल, ठीक है। अब 4 मल्टीप्लाई 22 88, इनकी मल्टीप्लाई करी, 8 सिक्स जा 48, कैरी 4, 8 फाइव जा 40 और 4 44, दो डिजिट बाद डेसिमल 4.48। अब इन दोनों का प्रोडक्ट आ गया 394.24 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। करते हैं थर्ड पार्ट इसका, सरफेस एरिया ऑफ स्पेयर, जब हमें रेडियस गिवन है 14, तो 4 पाई आर स्क्वायर, 4 मल्टीप्लाई 22 बाई 7, अब आ रहे हैं हमारे पास 14, 14 मल्टीप्लाई 14, ये 2 आ गया, 4 मल्टीप्लाई 22 88, 14 मल्टीप्लाई 2 28, इन दोनों का प्रोडक्ट किया, ये आ गया 2464 सेंटीमीटर स्क्वायर।
स्टार्ट करते हैं second question. Find the surface area of the sphere of diameter. अब हमें डायमीटर्स गिवन है तो फर्स्ट क्वेश्चन की तरह ही करना है, बस डायमीटर से पहले हमें रेडियस निकालना है, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट करते हैं, डायमीटर हमें गिवन है 14 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितना हो जाएगा 14 बाई टू यानी 7 सेंटीमीटर। तो सरफेस एरिया निकाला, सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, जैसे मैंने आपको बताया सरफेस एरिया का मतलब टोटल सरफेस एरिया ही होता है। 4 पाई आर स्क्वायर, 4 पाई 22 बाई सेवन, आर स्क्वायर यानी सेवन इंटू सेवन, एक सेवन कैंसिल हो गया तो 88 मल्टीप्लाई सेवन, ये कितना आ गया 616 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। सेकेंड पार्ट करते हैं, डायमीटर हमें गिवन है 21 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितना हो जाएगा 21 बाई टू सेंटीमीटर, ठीक है। इसको आप फ्रैक्शनल फॉर्म में ही ले लीजिए तो ज़्यादा आसान रहेगा करना। तो surface area of sphere 4 pi r square, 4 pi 22 by seven, r square 21 by two multiply 21 by two, ठीक है। इस सेवन, सेवन से काट दिया हमने ट्वेंटी, ट्वेंटी वन को, आगे थ्री, टू टू जा फोर, ठीक है। ये आ गया टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन, इनका प्रोडक्ट आ गया 1386, एरिया है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। थर्ड पार्ट देखिए, डायमीटर है 3.5 मीटर, तो रेडियस हो गया 3.5 अपॉन टू मीटर, ठीक है। डेसिमल हटाकर हमने नीचे एक जीरो लगा दी। अब 35 अपॉन ट्वेंटी को रिड्यूस कर लेते हैं, फाइव सेवन जो थर्टी फाइव, फाइव फोर जो ट्वेंटी, तो हमारे पास रेडियस आ गया सेवन बाई फोर, ठीक है। तो सरफेस एरिया हो गया, surface area of sphere 4 pi r square, value put करी हमने, 4 पाई आर है हमारे पास सेवन बाई फोर, तो seven by four multiply seven by four, एक सेवन से ये सेवन कैंसिल, एक फोर से ये फोर कैंसिल, ठीक है। अब इसे कट कर देते हैं, 2 से 11 आ गया, यहाँ पे 2 आ गया, इलेवन सेवन जो seventy seven by two, seventy seven को 2 से डिवाइड किया, ये आ गया 38.5। अब मीटर में था ना तो मीटर स्क्वायर लिखेंगे।